हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बढ़िया होंगे। तो गाइस, आज मैं बेडशीट का बीच का जो design होता है उसको ड्रा करके दिखाने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक पेन और एक धागा, ताकि बीच में बड़ा सा एक सर्किल बना सकें, क्योंकि हम जो design बनाने वाले हैं वो आ, सर्किल शेप में ही होगा। सो एक बड़ा सा सर्किल बनाएंगे सबसे पहले बीच में। यदि आप भी सर्किल आसानी से नहीं बना पाते हैं तो चलिए एक ट्रिक के माध्यम से इसको बनाते हैं। धागे के एक छोर को पेन में इस तरीके से बांध लेंगे और बेडशीट के वो फोल्ड करने पे जो निशान बनता है उससे पता चल जाता है कि उसका सेंटर पॉइंट कहाँ है। जैसे देखिए यहाँ पे इसका सेंटर पॉइंट है, तो यहाँ पे एक छोटा सा आ, गोला लगा लेंगे और जितना बड़ा हमें सर्किल लेना है, जितना बड़ा design बनाना है बीच में, उसके अनुसार आप धागा को छोटा या बड़ा ले लेंगे और वहाँ पे एक गांठ लगा लेंगे। जहाँ गांठ लगाए हैं उस गांठ को छोटे गोले पे रखेंगे इस तरीके से और फिंगर से उसको प्रेस कर देंगे, दबाए रखेंगे और पेन को ऐसे घुमा देंगे चारों तरफ, बन जाएगा हमारा सर्किल बिल्कुल आसानी से। फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखता है। सो यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य कर दीजिए और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्रेस कीजिए बेल आइकन और बन जाइए मेरे इस प्यारे से ज्ञान लोक फैमिली का एक प्यारा सा सदस्य। तो ये देखिए सर्किल बन गया है। चलिए अब इसी के अंदर हम design बनाएंगे। हम इस design में चार फ्लावर बनाने वाले हैं, इसलिए हम निशान लगा दिए हैं कि हमें एक फ्लावर यहाँ बनाना है, एक यहाँ बनाना है, एक यहाँ बनाना है, ताकि चारों फ्लावर के बीच जो स्पेस बचे वो बराबर बचे। और ये देखिए, ये वही थिन पेपर है जिसका यूज हम कॉर्नर का design बनाने के लिए किए थे। और ये सेम बेडशीट है, इसलिए आप सेम फ्लावर बनाएंगे सेंटर में भी। तो जहाँ जहाँ हमें फ्लावर बनाना है वहाँ वहाँ इसी design से एक फ्लावर कॉपी कर लेंगे।
देखिए हम जहाँ जहाँ निशान लगाए हैं वहाँ वहाँ कार्बन की सहायता से इसी डिज़ाइन को कॉपी कर लेंगे। आप लोग हमेशा पूछते हैं ना कि हमसे सेम डिज़ाइन नहीं बन पाता है तो क्या करें, कहीं छोटा हो जाता है कहीं बड़ा हो जाता है। तो आप इस तरीके से सेम डिज़ाइन बना सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे वही डिज़ाइन उतारेंगे, फिर नेक्स्ट जगह भी वही डिज़ाइन रखेंगे और कॉपी कर लेंगे, यानी चारों जगह वही डिज़ाइन रखेंगे तो चारों जगह डिज़ाइन होगा वो बिल्कुल सेम होगा। देखिए हम जहाँ जहाँ निशान लगाए हैं वहाँ वहाँ सेम डिज़ाइन को कॉपी कर रहे हैं। इस तरीके से आप आसानी से और सेम डिज़ाइन बना सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं अपना तरीका यहाँ शेयर कर रही हूँ। मैं जिस तरीके से बेडशीट पे डिज़ाइन ड्रा करती हूँ वो ये तरीका है। हो सकता है आपके पास कोई इससे भी आसान तरीका हो, बट मैं इस तरीके से बेडशीट पे डिज़ाइन बनाती हूँ। तो मैं सोची कि बहुत लोगों को ये भी नहीं पता है कि बेडशीट पे डिज़ाइन कैसे ड्रा करते हैं, तो मैं सोची कि चलो वीडियो अपलोड कर देते हैं, हो सकता है कि इससे किसी को फ़ायदा हो जाए। तो यदि वीडियो आपको पसंद आई हो और आपको थोड़ा सा भी ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखता है। सो लाइक कर दीजिए, इससे हमें भी पता चलता है कि कितने लोगों को हमारे वीडियो पसंद आई और बहुत मोटिवेशन मिलता है इससे। तो इस तरीके से जहाँ जहाँ निशान लगाए थे वहाँ वहाँ हम डिज़ाइन ड्रा कर लिए हैं। केवल फ्लावर ही कॉपी किए हैं, क्योंकि लीफ इसमें हम खुद से बनाएंगे। नीचे की तरफ लीफ बनाएंगे, उसमें ऊपर की तरफ लीफ है। बीच में जहाँ हम गोला लगाए थे छोटा सा, वहाँ भी एक छोटा सा डिज़ाइन ड्रा कर लेंगे। तो ये डिज़ाइन बन चुका है। देखिए ये मेरा थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है ऊपर के तरफ, तो इसलिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि पहले किसी भी डिज़ाइन को थिन पेपर पे बनाइए, उसके बाद कपड़े पे उसे छापिए, अदरवाइज कपड़े पे थोड़ा ख़राब दिखता है। तो चलिए कोई नहीं, पेंट करते समय सुधार लेंगे उसको। चलिए अब लीफ बनाते हैं।
तो एक डिज़ाइन में हम दो लीफ बनाएंगे नीचे के तरफ, इस तरीके से डंठल में दो लीफ बनाएंगे। और इसी तरीके से प्रत्येक फ्लावर के नीचे दो दो लीफ बना लेंगे। तो हम लीफ बना चुके हैं। चलिए अब कली बनाते हैं। सेंटर में जो फ्लावर बनाए हैं उन पंखुड़ियों के बीच में जो जगह बचा है बस वहाँ से आ, एक डाली निकालेंगे और उसमें दो दो कलियाँ बनाएंगे, यानी कि दो फ्लावर के बीच में दो कली बनाएंगे। कली सेम बनाएंगे जो Bedsheet design में बनाए थे।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा हमारा डिज़ाइन और डिज़ाइन बनाने का तरीका, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताइए। और यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक अवश्य कर दीजिए। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट कीजिए, ताकि इसी प्रकार के वीडियो हम आगे अपलोड करते रहें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार के एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक आप हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Thanks for watching, bye.